Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं राहुल और आज हम साहित्यिक आलोचना के विषय में बात करेंगे। चाहे आप एक स्टूडेंट हो, एक रीडर, या सिर्फ इसके बारे में जानना चाहते हो कि लिटरेरी क्रिटिक्स असल में क्या करते हैं, यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो के अंत तक आपको साहित्यिक आलोचना यानी कि Literary Criticism के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स, थ्योरीज और अप्रोचेस के बारे में एक अच्छी समझ मिल जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हम लोग इस वीडियो में क्या-क्या जानने वाले हैं। Number one, what is literary criticism. Number two, the history of literary criticism. Number three, major approaches to literary criticism. अब इसमें बहुत सारा चीज़ आएगा, जैसे कि formalism या फिर new criticism, marxist criticism, feminist criticism, psychoanalytic criticism, post colonial criticism, reader response criticism और हिस्टोरिकल criticism. ये सभी चीज़ के बारे में हम लोग जानेंगे। तो चलिए, पहला topic, what is literary criticism. साहित्यिक समीक्षा एक प्रक्रिया है जिसमें हम किसी कविता, उपन्यास, नाटक या किसी भी साहित्यिक रचना का विश्लेषण, व्याख्या और मूल्यांकन करते हैं। ये शायद आपको कॉम्प्लेक्स लगे, लेकिन इसका मूल विषय ये है कि ये एक प्रक्रिया है जिसमें हम लिटरेचर को एनालाइज, इंटरप्रेट और एवेलुएट करते हैं। इससे ऐसे समझिए, जब आप एक किताब पढ़ते हैं, कविता पढ़ते हैं या एक नाटक देखते हैं, तो आप नेचुरली अपनी राय बताते हैं। शायद आपको कैरेक्टर्स उसमें पसंद आए या ना आए, थीम्स आपको अच्छा लगे या ना लगे। साहित्यिक आलोचना इन रिस्पॉन्सेस को और गहरा करती है, टेक्स्ट को अलग-अलग तरह से देखते हुए उसके डीपर मीनिंग्स, स्ट्रक्चर और कल्चरल सिग्निफिकेंस को समझती है। तो क्या हुआ कि साहित्यिक आलोचना टेक्स्ट को तोड़ मोड़ कर देखता है और ये सोचना होता है कि कैसे और क्यों उस टेक्स्ट को लिखा गया है। ये सिर्फ इतना नहीं होता है कि आपको ये पसंद आई या नहीं, बल्कि आप ये पूछते हैं लेखक क्या कहने की कोशिश कर रहा है इसमें, इस काम के पीछे का कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये हमारी दुनिया को कैसे रिफ्लेक्ट करता है या चैलेंज करता है। आपने कभी ना कभी बिना जाने ही साहित्यिक समीक्षा की होगी। जब आप किसी पुस्तक के बारे में अपने मित्रों से बात करते हैं या किसी उपन्यास के अंत को लेकर सोचते हैं, तब आप असल में साहित्यिक समीक्षा करते हैं। चलिए अब साहित्यिक आलोचना का जो इतिहास है वो देख लेते हैं। साहित्यिक आलोचना कोई नई बात नहीं है, ये सदियों से चली आ रही है और लिटरेचर के साथ इवॉल्व होती गई है। चलिए देखते हैं इसकी डेवलपमेंट कैसे हुई है। प्राचीन ग्रीस में प्लेटो और एरिस्टोटल जैसे दार्शनिक ने लिटरेरी एनालिसिस को आधार रखा। एरिस्टोटल ने पोएटिक्स लिखी, जो ट्रेजेडी और कॉमेडी जैसे जॉनर्स को समझने में एक मूल टेक्स्ट बन गई। फिर 19वीं शताब्दी में मैथ्यू आर्नोल्ड जैसे क्रिटिक्स ने ये माना कि लिटरेचर को मोरल और कल्चरल ग्राउंड्स पर एवेलुएट किया जाना चाहिए। 20वीं शताब्दी में Literary Criticism और भी डाइवर्स हो गई, जैसे formalism, स्ट्रक्चरलिज्म और पोस्ट मॉडर्निज्म जैसे मूवमेंट्स के आने से। अब साहित्यिक आलोचना का प्रमुख अप्रोचेस क्या है? Approaches of literary criticism. अब एक ही तरीका नहीं है साहित्यिक आलोचना करने का। समय के साथ स्कॉलर्स ने अलग-अलग स्कूल्स ऑफ थॉट्स डेवलपमेंट किया है।
चलिए कुछ प्रमुख अप्रोचेस को समझते हैं। पहला है formalism या फिर New criticism जिसको कहा जाता है। यह दृष्टिकोण केवल रचना के स्वरूप, भाषा और रचनात्मक तौरों पर केंद्रित होता है। फॉर्मलिस्ट का मानना है कि किसी भी साहित्यिक रचना का समर्थन और अर्थ सिर्फ उसके अंदर छुपा होता है। इसमें बाहरी संदर्भ जैसे लेखक का जीवन या इतिहास को ध्यान में नहीं रखा जाता। तो सीधी सीधी बात में ये कहा जा सकता है कि formalism टेक्स्ट के लैंग्वेज, स्ट्रक्चर और फॉर्म को एनालाइज करने पर जोर देता है। New criticism जो बीसवीं शताब्दी के मध्य में पॉपुलर हुआ, इसका भी कुछ ऐसा ही अप्रोच है। इन क्रिटिक्स का मानना है कि टेक्स्ट को समझने के लिए सिर्फ टेक्स्ट ही काफ़ी है और किसी भी एक्सटर्नल फैक्टर जैसे ऑथर के जीवन या हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट को ध्यान में रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब है हिस्टोरिकल criticism. ऐतिहासिक समीक्षा एक रचना को उसके ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में देखने का काम करती है। यह समझना जरूरी है कि जिस समय यह रचना लिखी गई थी उस वक्त का राजनीतिक या फिर सामाजिक परिवेश कैसे इस पर प्रभावित था। जैसे हम लोग जब 1984 को पढ़ेंगे, उसका मिड ट्वेंटी सेंचुरी का राजनीतिक जो परिस्थितियां हैं उसके संदर्भ में समझना इसके विषयों का एक नया अर्थ प्रकट करता है। तो एक है हिस्टोरिकल criticism. I hope आपको समझ में आया होगा। अब आता है marxist criticism. मार्क्सिस्ट दृष्टिकोण साहित्यिक रचना को वर्ग संघर्ष, आर्थिक व्यवस्था और सामाजिक असमानता के आधार पर देखता है। ये अधिकार और धन व संपत्ति के बीच के संबंध पर केंद्रित होता है। थोड़ा कठिन हिंदी का प्रयोग किया है मैंने। अब इसको अगर सीधी तरह से समझा जाए, ये अप्रोच क्लास स्ट्रगल, पावर और इकोनॉमिक्स के नजरिए से लिटरेचर को देखता है। मार्क्सिस्ट क्रिटिक्स ये एनालाइज करते हैं कि इसमें कैसे सामाजिक और आर्थिक फैक्टर्स थीम्स, कैरेक्टर्स और घटनाओं को सेव करते हैं। ये सवाल उठाता है जैसे ये काम स्टेटस को रिफ्लेक्ट करता है या चैलेंज करता है। अब दोस्तों मार्क्सिस्ट Literary criticism जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं इस सभी जो criticism है इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, तो अगर आप चाहते हैं तो उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। अगर उस समय जो है ये वीडियो बन जाता है तो आप उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट जो आता है फेमिनिस्ट criticism. फेमिनिस्ट समीक्षा इस बात को समझने का प्रयास करती है कि साहित्य में लिंग कैसे प्रदर्शित होता है, खासकर महिलाओं का चित्रण कैसे किया गया था। ये पुरुष और महिला के बीच में शक्ति समीकरण को परखने का काम करता है। यानी कि फेमिनिस्ट criticism जेंडर पर्सपेक्टिव से लिटरेचर को देखता है। ये इस बात पर ध्यान देता है कि महिलाओं को कैसे दर्शाया गया दोनों टेक्स्ट के अंदर और समझ में, यानी कि दिमाग में और टेक्स्ट में कैसे इसको दर्शाया गया।
फेमिनिस्ट क्रिटिक्स एनालाइज करते हैं कि लिटरेचर पैट्रियार्कल नॉर्म्स को रेनफोर्स करता है या चैलेंज करता है, यानी कि सोसाइटी जो है पैट्रियार्कल नॉर्म्स को फॉलो करता है। तो यही का यही होता है feminism और फेमिनिस्ट criticism. अब आता है psychoanalytic criticism, जिसका मतलब है मनोवैज्ञानिक समीक्षा। दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट criticism है, इसको ध्यान से समझना। दोस्तों ये जो मनोवैज्ञानिक समीक्षा है फ्रॉइड के विचारों से प्रभावित होकर लेखक के अवचेतन मानसिकता को समझने के प्रयास करता है। यह इच्छा हो, भय और अंतर्विरोधों को खोजने का काम करती है, जो प्रत्यक्ष रूप से नहीं बल्कि अंतर्निहित अर्थ में होते हैं। ये स्कूल ऑफ थॉट, अगर इसको सीधी सीधी बातों में कहा जाए तो ये school of thought Sigmund Freud और दूसरे साइकोलॉजिस्ट की थ्योरीज पर आधारित है। साइकोएनालिटिक क्रिटिक्स कैरेक्टर्स के सबकॉन्शियस मोटिवेशंस को एक्सप्लोर करते हैं और अक्सर ड्रीम्स, डिजायर और इनर कॉन्फ्लिक्ट पर फोकस करते हैं। दोस्तों अब आते हैं post colonial criticism. Post colonial दृष्टिकोण से साहित्य में उपनिवेशवाद का प्रभाव और उसके बाद की साहित्य को समझने का काम करते हैं। पोस्ट कॉलोनियल criticism उन लिटरेचर को एग्जामिन करते हैं जो कॉलोनियलिज्म के कॉन्टेक्स्ट में लिखा गया है या जिसका असर कॉलोनियलिज्म के बाद हुआ है। यह इस बात को एक्सप्लोर करता है कि कैसे कॉलोनियल पावर्स ने द अदर यानी कि अन्य को रिप्रेजेंट किया और कैसे फॉर्मर कॉलोनीज का लिटरेचर उन रिप्रेजेंटेशन को चैलेंज करता है। दोस्तों अब आता है रीडर रिस्पॉन्स criticism. formalism के विपरीत जो सिर्फ टेक्स्ट पर फोकस करता है, रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी रीडर के रोल को महत्वपूर्ण मानता है। इस अप्रोच का अनुसार टेक्स्ट का कोई फिक्स्ड मीनिंग नहीं होता, रीडर के अपने एक्सपीरियंसेस, थॉट्स और इमोशंस से टेक्स्ट की इंटरप्रिटेशन बनती है। तो था दोस्तों ये था कुछ आलोचना। अब जब हम समझ गए हैं कि साहित्यिक आलोचना क्या है और कैसे की जाती है, आप ये सोच रहे होंगे इसका महत्व क्या है, हम लिटरेचर को इतनी डिटेल में एनालाइज क्यों करें। देखिए लिटरेचर सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं होता है, ये समझ, संस्कृति और मानव अनुभव का दर्पण है। जब हम एक टेक्स्ट को एनालाइज करते हैं तो हम उसके मीनिंग का लेयर्स को समझते हैं जो हमें दुनिया को बेहतर समझने में मदद करते हैं, चाहे वो सामाजिक मुद्दों का प्रदर्शन हो, मानव मनोवैज्ञानिक समस्या को एक्सप्लोर करना हो या डोमिनेंट नैरेटिव्स को चैलेंज करना हो। साहित्यिक आलोचना हमें टेक्स्ट के साथ गहरी सी एंगेज करने की टूल्स देती है और उनके कॉम्प्लेक्सिटी को समझने में भी मदद करते हैं। अगर कुछ पॉइंट बताया जाए तो आपको और भी आसानी होगी। जैसे देखिए, understanding context, it lets us see how a work fits into a larger cultural, historical और पॉलिटिकल फ्रेमवर्क, यानी कि संदर्भ को समझना। ये हमें दिखाता है कि किसी रचना का संबंध कैसे एक बड़े संस्कृति, ऐतिहासिक या फिर राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में होता है।
ठीक है। Number two, uncover meaning. It reveals hidden themes, symbols and deeper meanings that we might miss at first glance. यानी कि अर्थ का खुलासा, ये उन विषय, प्रतीकों और गहराइयों को उजागर करती है जो पहली नज़र में नज़र नहीं आती है। यानी कि पहली बार जो चीज़ हम लोगों को नज़र में नहीं आया है उसको क्या करते हैं, उसको, उसका मीनिंग जो है अनकवर कर देता है। नेक्स्ट है evaluate craftsmanship. It helps us appreciate the techniques that make a piece of writing effective, such as symbolism, imagery, tone और नैरेटिव स्ट्रक्चर। यानी कि कौशल्य का मूल्यांकन साहित्यिक तकनीकों जैसी प्रतीक, छवि, शैली या कथा रचना का आकर्षण समझने में सहायक होता है। नेक्स्ट है four, number four, challenge assumptions. Criticism encourages us to ask question about the text message, the author's intentions and how, how different interpretations can emerge. यानी धारणाओं को चुनौती देना। यह हमें प्रश्न करने के अवसर देती है, क्या ये रचना कुछ, अ, कह रही है, लेखक का उद्देश्य क्या है और अलग-अलग व्याख्याओं कैसे यहाँ पर उभर के आती है। तो दोस्तों ये था कुछ साहित्यिक आलोचना के बारे में, यहाँ पर Literary Criticism के बारे में। दोस्तों इसका बंगाली जो वीडियो है वो भी अपलोड होने वाला है चैनल में, आपको उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से उसको अगर बंगाली है तो वहाँ से भी आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। और बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आपको समझ में आया होगा पूरी चीज़। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इसे एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। कमेंट्स में बताइए कि कौन सा टेक्स्ट का अप्रोच के बारे में आप और जानना चाहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए। Thanks for watching my video.